नमस्कार आप देख रहे हैं आज ही खबर मैं हूँ आपके साथ सयाली पांडे सूबे की सबसे हौट सीट माने जाने वाली जेवर विधानसबा से बहुजन समाज पार्टी के उमीदवार नरींद धाड़ा ने घर घर जाकर वोटों की मांग कर ताल ठोकी है उन्होंने डो टू दो जनसम पर कर वोटों की मांग करने की शुरुआत कर दी है इस सीट पर अपनी जीत सुनिश्चित करते हुए उन्होंने डो टू दो डोर कैंपेनिंग शुरू कर दी है आपको बताने कि जेवर विदान सभा बहुजन समाज पार्टी की पारंपरिक सीट रही है 80,000 से जादा दलित वोटर्स और गुजर गड़ जोड उनकी सबसे बड़ी ताकत रही है साल 2017 के चुनाव में मोधी लहर में इस सीट पर पहली बार कमल खेला था लेकिन इंटरनाशनल हवाई अड़े के शिलान न्यास के बाद बहुजन समाज पार्टी सीट को वापस अपने पाले में लेने के लिए पुर्जोर कोशिश कर रही है वो सुनिश्चत करना चाहती है कि सीट पर इस बार बसपा की ही जीत हो इसके लिए उन्होंने कमर कसली और जोरदार प्रयास चुरू कर दी है पर जो जमीन अधीग्रेण हुई उसके साथ भारत जिनता पार्टी की जन्पिति जन्होंने धोका दिया उन्हों गुम्रह करके उनको जो सस्ते रेटों में उन्हों से जमीन लिए उचित मौजा दिलाएंगे और जो हमारे स्थानिया किसान हो आज भी सब्सक्राइब को लेकर लड़ाई लड़रे उनकी उन्हों समझाओक समाधान हम पर प्राथ कराएंगे दूसरे एक ब्लॉक हुआ करता था दनकौर ब्लॉक जिसको इन्होंने खतम किया है वह आजादी के समय से ब्लॉक था और उनकी उस पहचान को खतम करने कम भारती जन् सब्सक्राइब के लिए इसको मुद्दा बनागी इसको सिलनास किया है यह कंप्रीट भी करें अगर भारत हमारी सरकार आती है निश्ची दूरूप से हम पूरी तरह से जेवर आपको बहुत जल्दी चालू कराएंगे और जो यहां पर किसानों की समस्चा है लेको उसको प बड़ा मुद्दा रहेगा ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहे आज की खबर के साथ